चलिए बनाते हैं ब्रेट पोहा जिसके लिए मैंने लिया है चार स्लाइस ब्रेट बारी कट किया हूँ आप टमाटर करी पता ग्रीन चिली और अनियन आपको इस में से जो भी पसंद ना हो वो आप इसकिप कर सकते हैं तो कढ़ाई मैंने शड़ा दी है कुकिंग ऑईल डाल कुकिंग ऑईल की जगए आप जो भी घी रिफाइंड या बटर इस्तमाल करते हैं वो आप डाल सकते हैं तो ऑईल को अच्छे से गरम होने देंगे जैसे ही ऑईल में हीट आना स्टार्ट हो जाएगी मैंने डाल देना है राई दाना राई दाने को अच्छे से चटकने इतना ही पकाना है बस इसी स्टेज पर मैं डाल दूंगी टिमाट अगर जो आपको टिमाटर पसंद नहीं है तो आप rogen throne दाल करक की ज़ला दूगी मैंने कम ही मैजिक मशाले में नमक होता है इसलिए मैं कम ही को मिलतक का इस्तमाल कर रही है इसी स्टेज पर मैं मासाले को भ करते हो हल्दी मिर्चा धनिया वह आप डाल सकते हैं अगर जो मैगी मसाला डाल देते हैं तो फिर कुछ भी मसाले डालनी की जरूरत नहीं होती है जब तक मसाला अच्छे से कुक हो रहा है जब तक मैंने ब्रेड की स्लाइस को कट कर लेना है आप अपने मन चाहे सेफ में कट क कर सकते हैं अगर जो आप कट करना नहीं चाहते हैं तो हातों से क्रस्ट भी कर सकते हैं जितना बारिक चाहें क्रस्ट कर सकते हैं या आप टुकडों में भी क्रस्ट कर सकते हैं मैंने स्कॉयर सेप में छोटे चोटे पीसे कट कर लिये हैं ब्रेट पोहा बहुत जल्दी बन करक हेवी भी होती है आप मॉर्निंग में इसको ब्रेक फास्ट में बना सकते हैं बचों को लेंस बॉक्स में भी दे सकते हैं बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है खाने में मसाले अच्छे से कोक हो गया है इसी स्टेज में मैं डाल दूंगी ब्रेड के कटे हुए स्लाइज और अच्छे से चला दूँगी मसाले की कोटिंग ब्रेड के उपर हो जानी चाहिए अगर जो आप बहुत जादा क्रिस्पी खाना पसंद करते हैं तो आप गैस की फ्लेम हाई रखें और ब्रेड अच्छे से कुरकुरी हो जाएगी तो बस मिक्स कर लेना है और प्लेटिंग कर लेनी है बहुत जल्दी बन करके रेडी हो जाता है फटा फट से मैंने प्लेटिंग कर ली है मैंने रखा टेमेंटो केचर कड़क मसाले वाली चाहिए अगर जो आप चाय पीना पसंद नहीं करते हैं तो आप लसी जो उसके साथ भी इंजॉय कर सकते हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है प्लीज में चाहिए को लाइक करें शेयर करें कमेंट कर सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल आइकन ज़रूर ट्रस कर दें न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलें थैंक्यू पॉर वाचिंग